हेलो स्टूडेंट्स, मैं अनूप कुमार सिंह। जैसा कि जो इंग्लिश का पहला वीडियो था उसमें हमने बुक पढ़ाया था। आज मैं ग्रामर शुरू करने जा रहा हूँ और मैं ग्रामर में टॉपिक वायस को आज आरंभ करूँगा। तो ये ग्रामर का पहला भाग होगा, ये पार्ट वन होगा आज का ग्रामर। तो वायस आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, इसको देखेंगे। जैसा कि वायस को हिंदी में वाच्य कहा जाता है। वाच्य मतलब कि क्रिया का वह रूप जो यह अभिव्यक्त करता है कि कर्ता अर्थात सब्जेक्ट स्वयं कुछ करता है या कर्ता किसी के द्वारा किए गए कार्य का परिणाम भोगता है। कर्ता किसी के द्वारा किए गए कार्य का परिणाम भोगता है, इसको हम वाच्य कहते हैं। जैसा कि यहाँ पर परिभाषा है वाच्य की, वायस को हिंदी में वाच्य कहा जाता है। क्रिया के उस परिवर्तन को वाच्य कहते हैं, क्रिया के उस परिवर्तन को वाच्य कहते हैं जिसके द्वारा इस बात का इस बात का बोध होता है कि वाक्य के अंतर्गत वाक्य के अंतर्गत कर्ता, कर्म या भाव में से किसकी प्रधानता है। मतलब कि कर्ता, कर्म और भाव में किसकी प्रधानता है वाक्य में, तो ऐसे क्रिया के परिवर्तन को हम वाच्य कहते हैं। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि क्रिया के जिस रूपांतर से, यानी क्रिया के जिस परिवर्तन से या रूपांतर से यह ज्ञात हो कि वाक्य में प्रयुक्त क्रिया का प्रधान विषय कर्ता है, कर्म है या भाव है, उसे वाच्य कहते हैं। और वाच्य यानी वाच्य जो होता है प्रायः दो प्रकार के होते हैं और ट्रांजिटिव वर्ब के दो वायस होते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि ट्रांजिटिव वर्ब का ही वायस यानी कि एक्टिव वायस से पैसिव वायस में परिवर्तन होता है, इनट्रांजिटिव वर्ब का पैसिव वायस में परिवर्तन नहीं हो पाता है। तो ट्रांजिटिव वर्ब के दो वायस होते हैं, पहला है एक्टिव वायस कर्तृवाच्य, दूसरा है पैसिव वायस कर्मवाच्य। तो हम लोग पहला देखेंगे एक्टिव वायस।
तो एक्टिव वॉइस की परिभाषा हम पहले इंग्लिश में समझ लेते हैं। A verb is said to be in the active in the active voice, अर्थात किसी वर्ब को एक्टिव वॉइस में कहा जाता है। A verb is said to be in the active voice, एक क्रिया को एक्टिव वॉइस में यानी कि कर्तृवाच्य में कहा जाता है। When the person और थिंग, जब कोई व्यक्ति या कोई कर्ता या वस्तु डिनोटेड बाय द सब्जेक्ट, कर्ता के रूप में काम करता है। जब कोई व्यक्ति या वस्तु कर्ता के रूप में कार्य करता है तो उसको एक्टिव वॉइस अर्थात कर्तृवाच्य कहते हैं। जैसे I write a letter, मैं पत्र लिखता हूँ। The driver is driving a taxi, चालक टैक्सी चला रहा है। शी ईट्स ए मैंगो, वह आम खाती है। इस प्रकार से ये एक्टिव वॉइस में कहे जाते हैं, क्योंकि क्रिया को एक्टिव वॉइस में कहा कहा गया क्योंकि जब कर्ता, कर्ता अर्थात तो इसमें आई और ड्राइवर के रूप में कोई कार्य किया जा रहा है, आई के द्वारा लिखने का कार्य किया जा रहा है तथा चालक के द्वारा टैक्सी को चलाने का कार्य किया जा रहा है। जब कर्ता के द्वारा कोई कार्य किया जा रहा है और वह कर्ता वस्तु के रूप में हो या फिर व्यक्ति के रूप में हो, तो ऐसे वाक्य को कर्तृवाच्य अर्थात एक्टिव वॉइस कहा जाता है। अब दूसरा प्रकार है पैसिव वॉइस। इसमें देखते हैं a verb is said to be in the passive voice when the person or thing denoted by the subject does not act but suffers the action done by something. अर्थात a verb is said to be in the passive voice, किसी वर्ब को पैसिव वॉइस में, in the passive voice, passive voice में कहा जाता है जब when the person और थिंग, जब व्यक्ति या वस्तु denoted by the subject does not act, यानी कि जब व्यक्ति या वस्तु यानी कर्ता के रूप में, कर्ता के रूप में कार्य नहीं करता है, जब कोई व्यक्ति या वस्तु कर्ता के रूप में कार्य नहीं करता, डज नॉट एक्ट, कार्य नहीं करता, बट बल्कि suffers the action done by something, बल्कि वह क्या करता है, किसी समथिंग माने किसी व्यक्ति या वस्तु के द्वारा किए गए कार्य का परिणाम भोगता है। सफर्स माने भोगता है, परिणाम भोगता है। तो उसको हिंदी में भी देख लेंगे। किसी वर्ब को पैसिव वॉइस में कहा जाता है जब कोई व्यक्ति या वस्तु सब्जेक्ट के रूप में अर्थात कर्ता के रूप में कार्य नहीं करता, बल्कि किसी व्यक्ति या वस्तु के द्वारा किए गए कार्य का परिणाम भुगता है। जैसे हम जो एक्टिव वॉइस में बताए थे उसी का पैसिव वॉइस देखेंगे यहाँ पे। जैसे है a letter is written by me, a taxi is being driven by the driver. ये वाक्य पैसिव वॉइस में है। इसमें क्या है कि कोई व्यक्ति, अर्थात यहाँ पर व्यक्ति मतलब जो यहाँ पर आई था एक्टिव वॉइस में, उसका मी जो ऑब्जेक्ट बना है, और यहाँ पर ड्राइवर जो था वह कर्ता के रूप में काम नहीं करता, बल्कि यहाँ पर ये कर्ता के रूप में, जैसे कि यहाँ पर ये लेटर है और टैक्सी है, ये कर्ता के रूप में काम नहीं करता, बल्कि यह किसी के द्वारा, जैसे मी के द्वारा ये पत्र लिखे जाने का परिणाम भुगता है। इसी टैक्सी है, चालक के द्वारा चलाया जाता है। यहाँ पर ये लेटर और टैक्सी पैसिव वॉइस का कर्ता है, अर्थात इसमें कर्ता के रूप में काम नहीं किया जा रहा है, बल्कि किसी व्यक्ति या वस्तु, यानी व्यक्ति वाला आई का जो मी बना था इसके द्वारा या फिर ड्राइवर के द्वारा किए गए कार्य, यानी मी के द्वारा, यानी अर्थात आई के द्वारा जो मी बन गया ऑब्जेक्ट के रूप में, यह लिखे जाने का कार्य कौन भुगत रहा है, पत्र। इसी प्रकार चालक के द्वारा चलाए जाने का कौन चलाया जा रहा है, टैक्सी चलाई जा रही है। तो इसमें व्यक्ति या वस्तु के द्वारा किए गए कार्य का परिणाम भोग रहा है कौन, ए लेटर और टैक्सी। इस प्रकार से ये पैसिव वॉइस में कहे जाते हैं। इसके बाद हम एक्टिव पैसिव वॉइस को एक डायग्राम के द्वारा समझेंगे। यहाँ पर हम एक डायग्राम देखते हैं। पहला है एक्टिव वॉइस।
इसमें एक्टिव वॉइस में सब्जेक्ट है, वर्ब है और ऑब्जेक्ट है। इसमें राधा राइट्स ए लेटर, ये सब्जेक्ट है, राधा सब्जेक्ट है, राइट्स वर्ब है, ए लेटर ऑब्जेक्ट है। इनको बदला गया है पैसिव वॉइस में। तो देखिए परिवर्तन कैसे होता है, इस डायग्राम में बताया गया है। पैसिव वॉइस में जो ए लेटर था एक्टिव वॉइस का ऑब्जेक्ट, वो पैसिव वॉइस का सब्जेक्ट बन गया। इस तीर के द्वारा देख रहे हैं, यहाँ पर पैसिव वॉइस का सब्जेक्ट ए लेटर बन रहा है, राइट्स का is retain हो गया, यह थर्ड फॉर्म में आ गया, और ये ऑप्शनल एजेंट है, वैकल्पिक कर्ता, अर्थात जो कर्ता था वह यहाँ पर ऑब्जेक्ट के रूप में बाई प्रीपोजिशन के के बाद राधा यहाँ पर ऑप्शनल एजेंट के रूप में काम करता है। तो ये इस डायग्राम को देखेंगे और हम इस प्रकार से वॉइस को समझने में कोशिश करेंगे। और इसमें देखना होगा कि एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस में परिवर्तन करने के लिए वाक्य की बनावट तथा अर्थ का ध्यान रखना चाहिए। ट्रांजिटिव वर्ब का पैसिव वॉइस होता है, इसमें हमको ध्यान रखना होता है कि ट्रांजिटिव वर्ब का पैसिव वॉइस होता है। कभी-कभी प्रॉब्लम आती है जैसे कि जब कोई क्रिया अकर्मक होती है तो उसका पैसिव वॉइस नहीं बनाया जाता, सकर्मक क्रियाओं का ही पैसिव वॉइस बनाते हैं, अर्थात इनट्रांजिटिव वर्ब का नहीं बनता पैसिव वॉइस। एक्टिव वॉइस तथा पैसिव वॉइस के अर्थ में कोई अंतर नहीं होता, ये भी हमको समझना होता है, दोनों का अर्थ एक ही होता है। एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस के अर्थ में कोई अंतर नहीं होता। और इस डायग्राम से हम एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस में परिवर्तन को समझ सकते हैं। इसके बावजूद भी एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस बनाने में कठिनाइयाँ होती हैं, जो कि हम अगले वीडियो में आपको बताएंगे इसके नियम, परिवर्तन करने के नियम। और इसमें डायग्राम से आपको काफ़ी सहायता मिलेगी, उसे नियम बताएंगे तो और अधिक क्लियर हो जाएगा। धन्यवाद।